एक और नए वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, स्टूडेंट के लिए काम करने का सबसे आसान तरीका, जहां पर सिंपल सिंपल 9, 10, 11, 12 का question है, आपको क्या करनी है, उनको सॉल्व करनी है, उसके बदले में आपकी earning होगी। यहाँ पे आपके तीन फायदे हैं। पहला कि आपके स्टडी के साथ साथ आपकी earning भी हो जा रही है और उसी के साथ साथ आपका एक्सपीरियंस भी बन जा रहा है। दोस्तों, इस पर मैंने पिछला वीडियो बनाया था, लेकिन वो फुल्ली इन्फॉर्मेटिव वीडियो था, जहां पर मैं इसके बारे में सिर्फ बताया था कि आप काम कैसे करोगे, वो चीज़ मैं Step By Step करके वहाँ पे नहीं बताया था। तो काफ़ी लोग का कमेंट आ रहा था कि भाई Step By Step करके बताओ, तो मैं आज का वीडियो मैं सिर्फ Step By Step बताऊंगा ही नहीं, उसके साथ साथ मैं हर एक चीज़ को एक्सप्लेन करूंगा और आपके सामने यहाँ पे लाइव में मैं आपको यहाँ पे रजिस्टर करूंगा। रजिस्टर करने के बाद में आपके सामने यहाँ पर question को सॉल्व करूंगा और earning करके आपको दिखाऊंगा। उसी के साथ साथ आपको यहाँ पे पेमेंट प्रूफ भी दिखाऊंगा। तो दोस्तों, बस आपको क्या करनी है, वीडियो पे कंटिन्यू रहना है, जरा सा स्किप मत करना। जो मैं कर रहा हूँ Step By Step उसको सिर्फ फॉलो करके आपको वो चीज़ को करना है और यहाँ पे आप कम कर लोगे। दोस्तों, बहुत लोगों के मन में एक और डाउट आती है कि दोस्तों यहाँ पे question सॉल्व करके आपको कोई पैसा क्यों देगा। तो दोस्तों, एक मार्केटिंग है जो मैं आपको बता देता हूँ कि कोई ये जो वेबसाइट है जिसमें मैं बता रहा हूँ, जहाँ पे बहुत सारे टीचर लोग क्या करते हैं, यहाँ पास ऑनलाइन क्लासेस देते हैं और बहुत सारे स्टूडेंट जो ना कि इंडिया में पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड में बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पे आते हैं, क्लास करते हैं और जाते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर होता क्या है कि टीचर लोग यहाँ पे क्लासेस देते हैं, लेकिन क्लासेस होने के बाद स्टूडेंट लोग के मन में बहुत सारे डाउट्स होते हैं, एक question सॉल्व करना है कैसे। अगर एक स्टूडेंट का एक question भी डाउट है, अगर वो देता है टीचर को, तो आप सोच सकते हो कि टीचर को उसको सॉल्व करने में कितना ज़्यादा समय लगेगा, वो कि बिल्कुल भी इम्पॉसिबल है उसको सॉल्व करने में। तो इसीलिए क्या करती है ऑनलाइन लर्निंग वाले जो वेबसाइट है वो क्या करते हैं कि एक्सपर्ट हायर करते हैं, जहाँ पे सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट। तो आप ये वीडियो देखोगे और ये चीज़ जो मैं आपको सामने करके दिखा रहा हूँ वो चीज़ को करोगे तो आप यहाँ से सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट बन जाओगे, जिसके तहत आप question को सॉल्व करोगे तो उसके बदले में आपकी earning होगी। बात कर लेते कि एक question से कितना आपकी earning होगी। तो दोस्तों, मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, यहाँ पे स्टार्टिंग में earning होती है पर टेन question आते हैं। टेन question को आप सॉल्व करने पे आपको थर्टी रुपीज़ करके दी जाती है पर question पे। और उसके अलावा जब टेन question बना लोगे उसके बाद आपके आते हैं फिर से टेन question, उसके लिए आपको चार्ज दिया जाता है हर question पे आपको फोर्टी रुपीज़। उसके बाद फिर आता है टेन question, तो उस पर आपको चार्ज दिया जाता है पर question पे फिफ्टी रुपीज़। ऐसे करके आपको यहाँ पर चार्ज मिलते हैं। यहाँ पर question के तीन लेवल होते हैं, पहला ईजी, मॉडरेट और थर्ड में आपका हाई। तो उसके हिसाब से आपको पैसा मिलते हैं, जो कि मैं आपको बता दे रहा हूँ कितना मिलते हैं, आगे के वीडियो में मिल जाएगी। और भी ज़्यादा जानकारी इसको पाने के लिए आपको प्रीवियस वीडियो जाइए और वहाँ उसको देख लीजिए, वो फुल्ली इन्फॉर्मेटिव है, आपको सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ की मिल जाएगी। तो दोस्तों, बस आपको क्या करनी है, वीडियो पे कंटिन्यू रहना है, मैं आपको ए टू जेड इन्फॉर्मेशन आपको दूंगा। मेरा नाम है आयुष और आप देख रहे हैं Techbali.
तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिलेगा, आपको क्या करनी है उस पर क्लिक करना है, वो आपको एक वेबसाइट पर रिडायरेक्ट कर देगा, जहां आप देखोगे तो आपको इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलेगा, जहां आप देखोगे तो आपको बिकम एन एक्सपर्ट का एक बटन शो कर रहा होगा। तो आपको सबसे पहले आपको समझ में आ गया होगा, इस बटन पर आपको क्लिक करना है। उस पर क्लिक करते ही वो आपको एक रजिस्ट्रेशन पेज पे ले जाएगा, जहां आपको सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना था। रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको सिंपल सा ईमेल एड्रेस और उसके बाद में पासवर्ड सेलेक्ट करना है और उसके बाद डायरेक्ट आपको साइन अप कर लेना है। साइन अप करते ही आपको इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलेगा, जो आप यहाँ देख सकते हो। तो अब आपको ये मोबाइल मोड में खुल चुका है, तो इसको आपको खोलना है क्या, आप डेस्कटॉप मोड में। डेस्कटॉप मोड में खोलने के लिए आपको थ्री डॉट पर क्लिक करके आप वहाँ से डेस्कटॉप मोड वाला इनेबल कर लेना। इनेबल करते ही आपको इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा, जहां आप देखोगे ऊपर में सबसे पहले आपका पर्सनल डिटेल, फिर क्वालिफिकेशन, फिर सब्जेक्ट, इस टाइप से आपको देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले आप क्या करना कि मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ, एक एक करके आपको हर एक चीज़ को एक्सप्लेन करूँगा और एक एक करके आपको दिखाऊंगा और आपके सामने में मैं यहाँ पे आपको question सॉल्व करके भी दिखाऊंगा। बस आपको वीडियो देखनी है, तो उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करनी है, प्रोफाइल को सेलेक्ट करना है। तो आपको अपना सबसे पहले प्रोफाइल पिक्चर को सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ से प्रोफाइल पिक्चर सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर आपका नाम, फुल नेम आपको डालना है। उसके बाद आपको यहाँ पर रियल नेम, जो कि बैंक अकाउंट में जो आपका नाम है उसको आपको डालना है। बहुत लोग का होता है क्या कि उनके नाम पे अकाउंट बनते हैं, लेकिन बैंक अकाउंट हमको पैसा चाहिए अपने ब्रदर का अकाउंट में या फिर कोई फैमिली रिलेटिव मेम्बर के अकाउंट में, तो आप जिसका भी बैंक अकाउंट में आपको पैसा चाहिए उसका नाम यहाँ पर डाल देना। और उसी के साथ एक बात और, आगे जाके आपको पैन कार्ड भी लगेंगे विड्रॉल के टाइम पे, तो उसके लिए आप देख लेना कि आप बैंक अकाउंट किसका डालोगे। तो यहाँ पर आप पहला नाम डाल देना, फिर दूसरा रियल नेम डाल देना, फिर सिंपल से आप नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको सबसे पहले एक कॉलम आ जाएगा जहाँ पे आपको योर सेल्फ बोला जाएगा। तो आपको यहाँ योर सेल्फ लिख देना है, जिसके लिए आपको 300 वर्ड में आपको लिखना कंपलसरी है, जो इसकी रेगुलेशन है, जो मैं यहाँ पे आपको लिख के दिखा दे रहा हूँ कि मैं कैसे लिख रहा हूँ। आप चाहो तो आप गूगल में भी सर्च करके अपना योर सेल्फ फाइंड कर लेना और फाइंड करके यहाँ पर सिंपल सा नाम और डिग्री वगैरह चेंज करके यहाँ पर पेस्ट कर देना। उसके बाद में नीचे में आपको मोबाइल नंबर मांगा जा रहा है, तो यहाँ पर मोबाइल नंबर आप अपना डाल देना। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको नीचे में कंट्री सेलेक्ट करके आप सिंपल से सबमिट कर देना। सबमिट करते ही आपको नेक्स्ट ऑप्शन खुल जाएगा, जहां से आपको अपना क्वालिफिकेशन मांगा जाएगा। तो क्वालिफिकेशन में आप देख सकते हो, यहाँ पर क्वालिफिकेशन में आपको तमाम डिग्री देखने को मिल जाएगा। डिप्लोमा भी मिलेंगे, इंजीनियरिंग भी मिलेगा, बी कॉम, बी एस सी और बी ए, आपको ये सारे चीज़ आपको मिल जाएगा। अब आप सोच रहे हो कि भाई मैंने तो अभी जस्ट ट्वेल्थ पास किया है और मैं अभी एडमिशन ही कराया, तो मेरे पास तो डिग्री है नहीं बीएससी की, बीकॉम की, मतलब डिग्री है ही नहीं, तो मैं क्या करूँ। तो दोस्तों आप घबराओ मत, आप क्या करो, एडमिशन ले लियो या नहीं लियो, तो आप क्या करना कि आपकी जो भी स्ट्रीम है, जैसे बीएससी है तो आप बीएससी को सेलेक्ट कर लेना, वहाँ अपीयरिंग में आप डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हो। तो चलो मेरा जो है बीटेक है, लेकिन मेरा बीटेक अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, जो बीटेक कंप्लीट होगा 2022 में, तो मैं यहाँ बीटेक को सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद में पासिंग ईयर यहाँ पूछा जा रहा है, तो अब आपका जो पासिंग ईयर है, मतलब अभी पास कर चुके हो या फिर पास करोगे इन फ्यूचर, तो पासिंग ईयर यहाँ आपको डाल देना है। डालने के बाद आपको जो डिटेल है यहाँ पर फिल करके स्ट्रीम वगैरह सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको नीचे सबमिट कर देना है। सबमिट करते ही यहाँ पे आपको पूछा जाएगा सब्जेक्ट, तो आप यहाँ देख सकते हो जैसा कि पिछले वीडियो में और आज भी बताया, यहाँ पर सारे सब्जेक्ट अवेलेबल है। बेसिक स्टैंडर्ड लेवल से लेके हायर इंजीनियरिंग लेवल तक आपको यहाँ पर question मिलेंगे। इवन यहाँ पे बायोलॉजी भी मिलेंगे। आपको जो सब्जेक्ट पसंद हो आप वहाँ से सब्जेक्ट को पसंद कर लेना। मैं यहाँ पर बेसिक सा एक साइंस का केमिस्ट्री और मैथ को सेलेक्ट कर लेता हूँ, जो आप यहाँ देख सकते हो। मैं यहाँ केमिस्ट्री को सेलेक्ट कर लिया, अब मैथ को सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद में यहाँ पर सबमिट कर दिया नीचे वाले बटन पर क्लिक करके। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो आपको इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिला, जहाँ पर आपको बोला जा रहा है टेस्ट देने के लिए। आपको दो पेपर, जो सब्जेक्ट आप सेलेक्ट करोगे, दस पेपर आप सेलेक्ट करोगे तो दस पेपर का आपको टेस्ट देना होगा। मैंने सिर्फ दो पेपर सेलेक्ट किया, केमिस्ट्री और मैथ, तो मुझे दो पेपर का ही टेस्ट देना है। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं टेस्ट दे देता हूँ। टेस्ट देने के दौरान जो भी question हो गए आपके सामने मैं दिखा रहा हूँ, कौन कौन सा question पूछे, मैंने जवाब दिया, वो आपके सामने मैं आपको दिखा रहा हूँ, जो आप देख लो स्क्रीन पे। तो मैंने यहाँ टेस्ट स्टार्ट किया। टेस्ट स्टार्ट करते ही आप देख सकते हो यहाँ पर टेन question मुझसे पूछे गए हैं, जो आपको ऊपर से नीचे तक मैं दिखा दे रहा हूँ। ये काफ़ी ईजी question है जो आप यहाँ देख सकते हो। तो अब आपको क्या करनी है, इस question को सॉल्व करना है। इसके लिए आप घरे कोई भी सीनियर फैमिली मेम्बर हो या फिर कोई भी टीचर हो, उसका हेल्प लेके आप इसको सॉल्व कर सकते हो, या फिर गूगल का भी हेल्प लेके आप इसको सॉल्व कर सकते हो। यहाँ देखने नहीं आ रहा कि आप चीटिंग कर रहे हो या नहीं, तो आप इसको सॉल्व कर लेना। टेन question को, टेन question को सॉल्व करके सिंपल से सबमिट कर देना। चलो मैं यहाँ कर देता हूँ। करने के बाद में सबमिट कर दिया। सबमिट करते ही आप देख सकते हो तुरंत मुझे अप्रूवल मिल गया। मुझे अप्रूवल के लिए ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ा। जैसे ही मैंने सबमिट किया वैसे ही अप्रूवल मिल गया, जो आप यहाँ देख सकते हो मुझे केमिस्ट्री सब्जेक्ट का अप्रूवल मिल गया। उसके बाद अब बच गया मैथ सब्जेक्ट का। तो सेम प्रोसेस है मैथ सब्जेक्ट के लिए भी। मैथ्स का टेस्ट स्टार्ट कर देना। टेस्ट स्टार्ट करने के बाद दस question पूछा जाएगा, आप जैसे चाहो उसका answer दे देना। काफ़ी ईजी ईजी question पूछते हैं, जो आप यहाँ देख सकते हो कि काफ़ी ईजी question है, बेसिक स्टैंडर्ड लेवल के question है, तो उसको आप सॉल्व कर देना। सिर्फ टिकअप है, एम सी क्यू question, उसको आपको टिकअप करना है और डायरेक्ट आपको सबमिट कर देना है। उसके बाद सबमिट करते ही आप देख सकते हो मेरा मैथ्स का भी जो question मैंने अब किया सबमिट, उसके बाद तुरंत मुझे अप्रूवल मिल गया, जो आपको यहाँ पर लाइव दिखा रहा हूँ। अब इसके बाद आती है बैंक डिटेल। आप पेमेंट लोगे तो आप कहाँ पे लोगे, तो उसके लिए आपको अपना बैंक डिटेल देना होगा। तो बैंक डिटेल आप अभी भी दे सकते हो, बाद में भी दे सकते हो। आप नीचे देखोगे तो आई डू लेटर का एक बटन शो कर रहा होगा, तो आप आई डू लेटर करके उसको बाद में भी देख सकते हो। आई डू लेटर पे जैसे ही क्लिक किया आपको अपना एक्सपर्ट का डैशबोर्ड दिखने को मिल जाएगा। इसके लिए ज़्यादा वेट नहीं करना है कि दस डे वेट करना है, कंपनी रिव्यू करेगी आपको टेस्ट को, ये यहाँ टोटल काम जो होता है इंस्टेंट होता है, टोटल कुछ इंस्टेंट होता है, जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था। तो यहाँ पर तुरंत आपका डैशबोर्ड ऑन हो गया। अब आप एक्सपर्ट बन चुके हो। अब सिंपल से आपको क्या करनी है, question को सॉल्व करना है और यहाँ से आपकी earning करनी है और आपको कुछ नहीं करना है। वहीं आप देखोगे तो लास्ट में मेरा पास इधर कोने में आपको देखने को मिल जाएगा, जो मैं प्रोफाइल पिक्चर सेलेक्ट किया, मेरा नाम, टीचर आईडी, इस टाइप से आपको देखने को मिल जाएगा, जो यहाँ कोने में आप देख सकते हो। उसके बाद में आपको नीचे देखोगे तो आपको direct assignment, earn and upload, जो कि मैंने आपको बताया था कि question को मतलब अपना नोट्स को या फिर question को अपलोड करके भी यहाँ से पैसे कमा सकते हो। जो भी आपका क्लास नोट्स है उसको भी अपलोड करके यहाँ से पैसे कमा सकते हो, तो उसका भी ऑप्शन आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। टीचर सपोर्ट भी मिल जाएगा, earning स्टैटिक इस टाइप से आपको देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको क्या करनी है तो वो मैं आपको बता दूं, तो आपको यहाँ पर कैप्सूल question कि आप question को सॉल्व कैसे करोगे, तो उसके लिए कैप्सूल question वाले बटन पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करते ही आपको इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलेगा, जहां ऊपर में आप देखोगे तो आपको तमाम चीज़ देखने को मिलेगा। वहीं ऊपर में आपको दो चीज़ देखने को मिलेगा, कैप्सूल डैशबोर्ड और दूसरा मंथली कांस्टेंट। तो आप मंथली कंटेंट पे क्लिक करोगे तो उसके बाद में आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, जैसा कि स्टार्टिंग में बताया था कि फर्स्ट टेन question पे आपको थर्टी रुपीज़ पर answer पे मिलेगा और उसके बाद में नेक्स्ट टेन question पे आपको फोर्टी रुपीज़ पर answer पे मिलेगा और सारी डिटेल आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। इतना करने के बाद आपने जो ईमेल आईडी दिया है रजिस्टर करते वक्त, उसमें आपको एक मेल भी आएगा, जो मैं यहाँ स्क्रीन पे चला के दिखा दे रहा हूँ। वहाँ अप्रूवल मिल गया है, वही चीज़ आपको आपका मेल में आ जाएगा और भी तुरंत सेम डे पे मैं यहाँ वीडियो बनाते बनाते किया और वीडियो बनाते बनाते मुझे वो मेल आ गया और सिलेक्शन भी हो गया, जो आपने यहाँ देख ही लिया। और आपको यहाँ पर भी सारी डिटेल देखने को मिल जाएगी। अब बात रही कि आप question को कैसे सॉल्व करोगे, तो दोस्तों उसके लिए अब आप क्या करना है कि कैप्सूल वाले question पे क्लिक करना। क्लिक करते ही वहाँ पे आपको यहाँ दिखेगा फिल्टर का, फिल्टर पे क्लिक करना। फिल्टर पे क्लिक करते ही वहाँ पर आपको सब्जेक्ट सेलेक्ट करने पड़ेंगे, तो जो आपको यहाँ पर करना है तो उसके लिए आप इस पर क्लिक करना। सबसे पहले आपको सब्जेक्ट सेलेक्ट करना है, तो आप अपना सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लेना, साइंस एंड मैथ, चलो मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद में आपको इंटर कीबोर्ड, उसके बाद में सेलेक्ट टॉपिक, जो भी टॉपिक है आपका, जैसे आप देख सकते हो केमिस्ट्री और मैथ, तो मैं यहाँ मैथ को ही सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद में आपको नीचे में एक और सेलेक्ट सब टॉपिक का एक ऑप्शन मिलेगा, तो उस पर जाकर क्लिक करना। यहाँ पर आपको मैथ्स के सारे जो भी कैलकुलस है, अलजेब्रा है, जो भी चैप्टर है, जो भी सब टॉपिक है आपको देखने को मिलेगा। उसको सेलेक्ट करके आप सिंपल सा यहाँ पर सर्च वाले question पे क्लिक करना, आपकी question सर्च हो जाएगी, आपको question देखने को मिलेंगे। ये इसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम है कि इसमें question की जो फ्रीक्वेंसी है थोड़ी सी कम है, थोड़ा लेट से आता है question. तो आप यहाँ पर सेलेक्ट करके question को सर्च करते रहना, जब आपको question आएगा तो आप उसको सॉल्व करना। आपको बता ही दिया है कैसे सॉल्व करना है। question सॉल्व करने के दो मेथड होते हैं, यहाँ पर से या तो टाइप करके सॉल्व कर सकते हो या फिर आप अपने कॉपी में सॉल्व करके उसका फोटो क्लिक करके आप डायरेक्टली उसको सबमिट कर सकते हो। ये होती है मेथड। दोस्तों अब जैसा कि स्टार्टिंग में मैं आपको बताया था कि पेमेंट मेथड, तो इसके लिए पेमेंट के लिए मेरा तो ये अभी न्यूली अकाउंट है, तो यहाँ पर तो मैं अभी काम किया नहीं हूँ, तो मुझे यहाँ पर पेमेंट कैसे मिलेगा, तो इसके लिए मुझे अपना पुराना अकाउंट आपको दिखाना पड़ेगा। तो उसके लिए आप क्या करना है कि आप वहाँ ऊपर में देखोगे तो आपको अपना प्रोफाइल देखने को मिलेगा, वहीं आप क्लिक करोगे। क्लिक करते ही आपको यहाँ पर पेमेंट हिस्ट्री दिखेगी, तो आप पेमेंट हिस्ट्री पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर दिखेगा कि इस टाइप का इंटरफेस, जहाँ असाइनमेंट फिल्टर का एक बटन शो कर रहा होगा, तो आपको उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करते ही यहाँ पर आप जिस मंथ का चाहो, तो चलो मैं यहाँ से जनवरी का ही सेलेक्ट कर लेता हूँ, कर के आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पे मेरी जो भी पेमेंट आई वो आपको यहाँ पर लाइव दिखा दे रहा हूँ, जो आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो भी पेमेंट है इसकी मैंने आपको दिखा दिया।
दोस्तों बात रही कि यहाँ पर तो आपकी earning हुई इस वेबसाइट से, लेकिन इसकी पेमेंट आती कैसे है? तो दोस्तों जो भी बैंक डिटेल आप पहले दिए या फिर नहीं दोगे तो आपको ऊपर में शो करेगा फिल नाउ का, तो आपको बैंक डिटेल देना होगा। जब भी आपको पेमेंट चाहिए तो बैंक डिटेल देते वक्त दे देना, और देने के बाद में आपका जो मेल आया उसमें आपको इसकी भी डिटेल मिल जाएगी। वैसे मैं आपको यहाँ बता देता हूँ कि इसमें आपको क्या होगी, 20 से 25 तारीख तक आपकी पेमेंट आएगी इस मंथ की, मतलब पिछले मंथ की। अगर आप जनवरी में काम करते हो तो आपको फरवरी के 20 से 25 मंथ तक आपको आएगी। तो दोस्तों ये रही सारी डिटेल इस वेबसाइट की Step By Step जो मैं आपको बताया कि एक स्टेप जहां से मैंने स्टार्ट किया था और स्टार्ट करके मैंने यहाँ पे question सॉल्व किया और टोटल कुछ जो कि स्टार्टिंग में बताया था टोटल कुछ आपको बता दिया। अब भी आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ लेना। इसका नीचे में आप देखोगे तो आपको इसमें कस्टमर सपोर्ट भी मिलता है, जिसके लिए आपको ईमेल एड्रेस और मोबाइल नंबर दोनों दिया जाता है। तो आप चाहो तो कंपनी से भी अपनी queries को पूछ सकते हो और मुझसे पूछ सकते हो, तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता देना। दोस्तों इतना इन्फॉर्मेशन आपको पूरे यूट्यूब पे कहीं नहीं मिलेगा, तो इसके लिए थोड़ा सा मेहनत लगा। तो दोस्तों इसके लिए वीडियो को लाइक कर देना, अगर आपको इस टाइप की वीडियो चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जानता हूँ आज थोड़ा ज़्यादा टाइम लग गया। जय हिंद, जय भारत।